Jiosaavn app पर एक jio ट्यून सेट करते समय अगर गो प्लस का प्रॉब्लम आ रहा है या तो गो प्रो का प्रॉब्लम आ रहा है तो आज के इस video को शुरू से लेकर लास्ट तक देख लीजिएगा। आज के इस वीडियो में मैं आपको इसका एक आसान सोल्यूशन देने वाला हूँ। अगर आप भी jiosaavn app पर एक jio ट्यून सेट करने का कोशिश कर रहे हो और वहाँ पे गो प्लस या गो प्रो का प्रॉब्लम आ रहा है तो कैसे आपको वही गाने को आप अपने jio ट्यून सेट कर सकते हैं, मैं आज के इस वीडियो में आप सभी को पूरा स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। बट वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को मैं एक रिक्वेस्ट करता हूँ, उस वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखिए। फ्रेंड्स चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं। गाइस jiosaavn app पर इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको jiosaavn से बाहर आ जाना है। jiosaavn से बाहर आ जाना है और आपको जाना है अपने फ़ोन की गूगल प्ले स्टोर पर, ठीक है। हर फ़ोन पर प्ले स्टोर रहता है, प्ले स्टोर पर आप सभी को जाना है। वीडियो का स्टेप आप फॉलो कीजिएगा और वहाँ पे जाके सर्च बार पर आपको टाइप करना है। यहाँ पे आपको टाइप करना है jiosaavn, J I O G O S double A V N, jiosaavn ये लिखना है। ये लिखने के बाद आपको सर्च करना है। ये लिखने के बाद जैसे आप सर्च करेंगे, अगर आपका jiosaavn एप्लीकेशन अपडेट पर पड़ा है तो उसको अपडेट अभी के अभी दे दीजिएगा। दोस्तों देखिए, मैं अपडेट दे रहा हूँ अपने jiosaavn एप्लीकेशन को। आप भी कॉम्प्लीटली अपने jiosaavn एप्लीकेशन को अपडेट दे दीजिएगा, ठीक है, पूरा हंड्रेड परसेंट अपडेट दे दीजिएगा। और अपडेट देने के बाद मैं आपको अगला स्टेप अभी के अभी बता रहा हूँ। दोस्तों jiosaavn एप्लीकेशन को कॉम्प्लीटली अपडेट देने के बाद आप सभी को प्ले स्टोर से बाहर आ जाना है और प्ले स्टोर से बाहर आकर फिर अपने jiosaavn एप्लीकेशन को ओपन करिए। ओके, पहले से अपने jiosaavn एप्लीकेशन जो है इसको आप ओपन करिए। ओके, जैसे कि मैं अपने jiosaavn एप्लीकेशन को पहले से मैं ओपन कर रहा हूँ, आप भी करिए, ठीक है। और देखिए ये प्रॉब्लम अभी भी है या नहीं, ठीक है। जैसे कि मैं अपने jiosaavn एप्लीकेशन को ओपन कर रहा हूँ, आप भी इसको ओपन कर दीजिएगा। वीडियो का स्टेप आप फॉलो कीजिएगा, ठीक है। अभी दोस्तों मैं आ गया jiosaavn एप्लीकेशन पर, jio ट्यून्स पर मैं अभी क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। jio ट्यून्स पर क्लिक करने के बाद यहाँ से मैं किसी भी गाने को सिलेक्ट करूँगा और दे, देखता हूँ ये प्रॉब्लम है या नहीं अपने jiosaavn एप्लीकेशन पर। ओके,
जैसे कि दोस्तों देखिए, मैंने वही सेम गाने को सिलेक्ट किया और सिलेक्ट करने के बाद वहाँ पे सेट jio ट्यून दिखा रहा है, गो प्लस का प्रॉब्लम अभी नहीं दिखा रहा है। दोस्तों आप भी अगर आपका jiosaavn ऐप पर गो प्लस प्रॉब्लम आ रहा है या गो प्रो का प्रॉब्लम आ रहा है तो एक बार ऐसी तरह ट्राई कीजिएगा। अगर ऐसी तरह नहीं हो रहा है तो मैं आपको और एक ट्रिक कह रहा हूँ कि आप jiosaavn एप्लीकेशन से बाहर आकर आप माई jio ऐप से भी एक बार ट्राई कीजिएगा। अगर किसी भी तरीक़ा से किसी भी सभी काम करके फिर भी नहीं हो रहा है तो मैं आप सभी को सिंपल सोल्यूशन बता रहा हूँ कि आप प्रीमियम ले लीजिएगा, ठीक है। अगर किसी भी आप ट्रिक यूज़ करके आपका सफल नहीं हो रहा है ट्रिक, तो आप एक काम करिए, प्रीमियम ले लीजिएगा। मैं जैसे एक दिखाया आपको ऐसी तरह दो एक बार आप कर सकते हैं, बट प्रीमियम ले लीजिएगा आप, हंड्रेड परसेंट आप आपका वहाँ पे ये प्रॉब्लम परमानेंटली सॉल्व हो जाएगा। ओके।